प्रणाम, मैं Garima Singh. Sabse Bada Sawal में आज एक बार फिर बारी है संडे स्पेशल एडिशन की, जिसमें हफ्ते भर की तमाम जो बड़ी खबरें हैं हम कोशिश करते हैं कि उन तमाम खबरों का विश्लेषण आपके सामने रखें। और क्योंकि चुनावी घमासान है 2024 का, और कल जो छठे फेज की वोटिंग हुई उसमें तकरीबन 90 परसेंट सीटों पर वोटिंग मुकम्मल हो गई है। चार सौ छियासी सीटें अब ईवीएम में कैद हैं 543 में से। कल अट्ठावन सीटों पर वोटिंग हुई और अब मात्र बचा है एक चरण, यानी कि सातवां चरण जो एक जून को होना है, और उसमें सत्तावन सीटों पर तय हो जाएगा सारे प्रत्याशियों की किस्मत का फैसला और फिर 543 सीटें लॉक हो जाएंगी। तो आज जिस मुकाम पर बैठकर मैं आपसे बात कर रही हूं उस मुकाम पर हम 90 फीसदी सीटों में घमासान पूरा होता हुआ देख चुके हैं। और कल जो वोटिंग हुई उसमें जो सबसे महत्वपूर्ण दो राज्य थे, दिल्ली के और हरियाणा के, जिसमें एक ही फेज में राज्य की सारी सीटें निपटा दी गई। दिल्ली की सातों की सातों सीटें और हरियाणा की दस की दस सीटें। इन दोनों राज्यों पर चर्चा करूंगी, लेकिन उसके पहले आपको बता दूं कि कल जो वोटिंग परसेंट आया चुनाव आयोग की तरफ से, उसमें भी कमी दर्ज की गई। 2019 में
चल हो जा शुरू।
केसरिया से मन जोगी हुआ रे, दिल झूमे देखो मतवारा हुआ रे, दिल झूमे देखो मतवारा हुआ रे।
हर पल मनाओ केसरी त्योहार। विमल बोलो जुबां केसरी।
छठे फेज में वोटिंग परसेंटेज था चौसठ दशमलव दो दो फीसदी और यह घटकर कल रह गया इकसठ दशमलव दो जीरो फीसदी। और अक्सर हमने पिछले सारे चरणों में जो ट्रेंड देखा वो यही देखा कि चुनाव प्रतिशत वोटिंग परसेंट जो है वो घटा है, लेकिन सिलसिलेवार तरीके से जो राज्यों के आंकड़े भी आए उनमें भी ये वोटिंग परसेंटेज कम होता हुआ दिखा। दिल्ली में लगभग दो दशमलव आठ पांच फीसदी घट गया, हरियाणा का सबसे ज्यादा, और शायद इसका कैलकुलेशन करना अभी किसी के भी बस में नहीं है कि ये दस फीसदी वोटिंग परसेंटेज कम क्यों हुआ। एंटी इनकम्बेंसी है, प्रो इनकम्बेंसी है, नाराजगी है, ये है क्या दरअसल? क्योंकि हरियाणा में 2019 में वोटिंग हुई थी सत्तर दशमलव तीन चार फीसदी और कल घटकर रह गई साठ दशमलव चार ज़ीरो फ़ीसदी। बिहार में भी घटा है तीन प्रतिशत के आसपास, उत्तर प्रदेश में घटा है लेकिन आधा फ़ीसदी के आसपास, पश्चिम बंगाल में पाँच परसेंट, झारखंड में एक परसेंट से थोड़ा सा कम पॉइंट एट वन परसेंट, ओडिशा में दो दशमलव ज़ीरो पांच फ़ीसदी और जम्मू कश्मीर में वोटिंग तो पिछले बार के मुकाबले बम्पर हुई। एक सीट पर जो कल वोटिंग हुई, अनंतनाग की सीट पर, जहाँ से महबूबा मुफ्ती चुनाव लड़ रही हैं, वहाँ ये वोटिंग परसेंटेज पिछले बार के चुनाव में 2019 में आठ दशमलव नौ आठ फ़ीसदी था और अंदाजा लगाइए इस बार बढ़कर हो गया चौवन दशमलव तीन जीरो फ़ीसदी। बम्पर वोटिंग इसे कहा जा सकता है। लेकिन हम जो बात करने वाले हैं आज, कुछ चुनिंदा राज्यों की बात करेंगे, दिल्ली की बात करेंगे, हरियाणा की बात करेंगे, इसके अलावा बिहार की बात करेंगे और उत्तर प्रदेश की बात।